स्पीक मी चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो में हम कर्ट अफेर से जुरी बाफ बाते आपने कभी ना सुना होगा ना देखा होगा ऐसे तथ्य के बारे में और अगर सुना होगा तो आपके रिवीजन के लिए एक एक या दो तथ्य आपके साथ शेर करेंगे और कृमेंट के बारे में हम आज आपसे शेर करेंगे आज की इस वीडियो में आप सभी लोग वीडियो के एंड तक बने रहे अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो क्रिपया करके सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे न उतेल टैनकर जहाजों पर विसफोट होने के बाद जून 2019 में भारतिय नौसिन द्वारा ओप्रेशन संकल्प शुरू किया गया था। भारतिय नौसिना के आधिकारिक बयान के अनुसार, ओप्रेशन ने खाडी क्षेत्र में प्रति दिन औस तन 16 भारतिय द्वजवाले व हाल ही में चर्चा में रहा, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। उत्तर टैलंगाना, अमराबाद टाइगर रिजर्व, ATR टैलंगाना राज्य में स्थित है। साथ मादा हैं और दो को वर्गी कृत नहीं किया जा सका है। चित्तीदार हिरन और जंगली सुव इस रिजर्व में सबसे अधिक पाए जाते हैं। Common High Court of UT of Jammu and Kashmir and UT of Ladakh का नया नाम क्या है। उत्तर High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh लंबे और बोजिल नाम करन, Common High Court of UT of Jammu and Kashmir and UT of Ladakh को बदल कर, High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh कर दिया गया है। कानून मंत्राले में न्याय विभाग द्वारा आदेश को अधिसूचित किया गया था। मनुष्यों में Monkey Pox का पहला मामला 1970 में किस देश में दर्ज किया गया था। उत्तर कांगो लोकतांत्रिक गनराज्य, रोग नियंत्रन और रोकथाम केंद्र CDC के अनुसार, अमेरिका के टेकसास में Monkey Pox का एक दुरलब मामला सामने आया है। Monkey Pox चेचक के समान विशानूओं के परिवार से संबंधित है। यह फ्लू जैसे लक्षन, लिंफ नोट्स की सूजन और चकते को प्रेरित करता है। वैज्यानिकों ने Monkey Pox वाइरस के दो अलग-अलग आनुवन शिक समुहों की खोच की हैं मध्य अफ्रीकी और पश्चम अफ्रीकी। मनुश्यों में Monkey Pox का पहला मामला 1970 में कांगू लोगतांत्रिक गनराजे में दर्च किया गया था। माना जाता है कि सेव की उत्पत्ती मध्य अशिया के देश-कजाखिस्तान की जंगली पहाडियों में हुई थी और वही से सेव बाकी की दुनिया में पहुचा। सिकंदर जब मध्य एशिया आया तब उसने इस फल के बारे में जाना और उसी के जरी सेव यूरोप समेट बाकी संसार में लोग प्रिय हुआ। 2. इंगलेंड के नौज में रहने वाले लोग सेव को देवताउं दवारा दिया गया उपहार मानते थे। वहां की कुछ प्राचीन क्रबों में इसे पाया गया है जो कि एक प्रतीत के रूप में मित्टी जा पत्थर के बनाए गये थे। 3. संसार में लगभग 7500 किस्मों के सेव पाये जाते हैं। इसका मतलब है कि अगर आप एक दिन में एक किस्म की सेव खाएं तो सभी किस्म की सेव खाने में आपको 20 साल लग जाएंगे। 4. अगर आप किसी ताजे सेव को पानी में रखते हैं तो वह तैरने लगेगा। इसका कारण है कि सेव में 25 प्रतीशत पानी होता है। 5. एक सेव का पेल 4-5 साल की उम्र में फल देना शुरू करता है और 200 साल तक जिंदा रह सकता है। कॉया बोर्ड भरती 2021, असिस्टेंट, LDC, UDC, जूनियर स्टेनो और अन्यपदू की वेकिंसी के लिए करे आवेदन। कॉया बोर्ड भरती 2021, कॉया बोर्ड ने सीनियर साइन्टिफिक ऑफिसर, साइन्टिफिक असिस्टेंट, शोरूम मेनेजर, असिस्टेंट, अपर दिवीजन क्लार्क, जूनियर स्टेनो ग्राफर, मेकेनिक, हिंदी टाइपिस्ट, लोर दिवीजन क्लार्क, सेल्समन, ट्र अगर आप बिना कोई investment के part time full time घर बैठे पैसा कमाना चाहते हो इस वीडियो की description में link मिल जाएगा आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को share करना ना भूले comment कीजिए like कीजिए और share कीजिए आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों ने समय देने के ल